आप सभी विद्यार्थियों का हार्दिक स्वागत है। आज हम वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक हिमखंड जल पर क्यों तैरता है इसके बारे में जानेंगे कि ऐसा क्यों होता है जो हिम का टुकड़ा होता है वह जल पर तैरता है। इसे आर्किमिडीज नामक वैज्ञानिक ने सिद्ध किया है कि ऐसा क्यों होता है कि हिमखंड का जो टुकड़ा होता है वह तैरता है। तो आइए अब हम इसे शुरू करते हैं। से इसे समझिएगा कि बर्फ़ का टुकड़ा पानी में क्यों तैरता है। समुद्र में बर्फ़ के बहुत बड़े बड़े टुकड़े ग्लेशियर से टूटकर तैरते रहते हैं, इन्हें हिमशैल कहते हैं। एक बार और आप लोग ध्यान से सुनिए, हिमशैल क्या है। समुद्र में बर्फ़ के बहुत बड़े बड़े टुकड़े ग्लेशियर से टूटकर तैरते रहते हैं, इन्हें हिमशैल कहते हैं। इनका अधिकांश भाग जल के भीतर रहता है तथा बहुत थोड़ा भाग जल के बाहर निकला रहता है। जिस तरह से आप लोग फिगर में देख रहे हैं, यह कोई समुद्र है और इसमें बर्फ़ का एक बहुत बड़ा टुकड़ा गिर गया है और बहुत बड़ा जो टुकड़ा है इसका हमें 1/9 भाग ही दिखाई दे रहा है जो कि बाहर की ओर निकला हुआ है। अतः कभी-कभी जो जहाज होता है या धोखा खाकर हिमशैल से टकरा जाता है। कहने का मतलब ये है कि ये जो जहाज है यह कभी-कभी ऐसा दिखाई देता है कि यह भी जल का ही एक भाग हो, जिससे कि जहाज उसमें टकरा जाता है। यहाँ एक वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन निकल कर आ रहा है कि जल में बर्फ़ का कितना भाग दिखाई देगा, तो इसका उत्तर होगा 1/9 भाग। 1 ग्राम बर्फ़ का आयतन 1.09 घन सेंटीमीटर तथा 1 ग्राम समुद्री जल का आयतन 0.97 घन सेंटीमीटर होता है। तैरने के लिए बर्फ़ का कुल भार उसके डूबे हुए भाग द्वारा हटाए गए जल के भार के बराबर होना चाहिए। अतः 1.09 घन सेंटीमीटर आयतन के बर्फ़ के टुकड़े का 0.97 घन सेंटीमीटर आयतन जल के भीतर डूबेगा। इस प्रकार समुद्री जल के भीतर भाग डूबे भाग का आयतन बटे पूरे बर्फ का आयतन बराबर 0.97 बटे 1.09 बराबर 8/9 लगभग हो जाएगा। अतः समुद्र में तैरते बर्फ के टुकड़े का 8/9 भाग जल के भीतर होता है तथा केवल 1/9 भाग ऊपर दिखाई देता है। इस तरह से हम लोगों ने यह जाना कि जो बर्फ़ का टुकड़ा होता है वह समुद्र में क्यों तैरता है। तो इसी तरह के वीडियोज आप लोग पाते रहें और अपनी तैयारी अच्छे से करें। और जो बच्चे इस चैनल पर नए हो कृपया सब्सक्राइब कर लें इसे।
जिससे कि आप लोगों की तैयारी अच्छे से हो सके और इस वीडियो को पूरा देखिए। आप सभी लोगों का वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।